भगवान के इस सुन्दर बगिया में सब के मन को मोहने वाली परमादर्निया, दादी हुर्दे मोहिनी, जिनकी याद आते ही मन की तह से न जानते हुए निकलता हैं, वाह बाबा वाह, वाह दादी वाह, सब बोलेंगे वाह बाबा वाह, वाह दादी वाह, निसंकल्ब देवता दादी जी, जिनके दर्शिन मात्र से मन मयुड नाच उड़ता हैं, चित शान्त हो जाता हैं, मस्तक जुक जाता हैं, मन्द मुस्कान चेहरे पर बिखर जाता हैं, भगवान के एभाकेशाली रत, साकार बाबा के अवेक्थ होने के बाद, बाप दादा को अपने पवित्र तन के द्वारा, हम सब से मिलाने वाली दादी जी, सरल्ता मुगदता की प्रतिमूर्ती, दादी जी आपका इस सुन्दर नुमा शाम के समय पर हार्ती स्वागत करते हैं, अभिनंदन करते हैं। हे भगवत वाहीनी सुपुनीते, हे मंद हासीनी शुभाशीनी, हे इश्वर आर्पिते, हे मधूर नयनी, मधूर भाशीनी, हे महायोकीनी, हे सर्वहुर्दै मोहीनी, ताती कुल्चार्थी, तवस्वागत, शुभस्वागत, तवअभिनंदन, शुफार अभिनंदन। ओम शान्ती, अव सभी भाई बेनों को देख, खुशी हो रही है, क्यों, जो पहले बाड़ी आए है, वो अपने घर में आगे, आप सभी भी अपने अपने अस्थान से ओरीजिनल अपने घर में आगे, मदूबन है ओरीजिनल सव का घर, तो आप किस प्लेन या ट्रेन में आये हो, पता है, आप आये हो, प्यार के ट्रेन में या प्लेन में, क्योंकि सभी के चेहरे पर क्या दिखाई दे रहा है अभी, बाप दादा का प्यार दिखाई दे रहा है। सबसे ज़्यदे प्यार, हर एक समझता है, मेरा प्यार है बाबा से ज़्यदे काई पूछेगे ना, बई सबसे ज़्यदे प्यार किसका है, तो क्या उठाएंगे? हाथ उठाएंगे? दो दो आथ उठाओ. बाबा से प्यार ही आपको लाया है। तो बाबा से प्यार है, तो बाबा को आपने कहां बिठाया है? कहां पिटा है, दिल में, दिल में बाबा बैठा है, पका, पका बैठा है, कि कभी-कभी निकल जाता है, जिसे प्यार होता है ना, उसको अलग होना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन बाबा तो हमारे दिल में बैठा है, माना, कमबाइड है हमारे से, हमारा बाबा है, आप क्या कहेंगे, मेरा बाबा या फलाने का बाबा, केहेंगे मेरा, पहले कहेंगे मेरा बाबा है, प्यारा बाबा है, मीठा बाबा है। तो सबी यहां आए है नए नए अन्बाव करने के लिए। बले सेवा केंदरों पर भी जाते रहे हैं। लेकिन वो अन्बाव और मदुबन का अन्बाव उसमें फरक है। मदुबन में आने से बहुत बड़े चांस मिलते हैं। देखो, यहां आप निरंतर योगी से जोसत। क्यों एक तो बाबा का घर, बाबा के घर मदुबन का भोजन। मदुबन में पड़िवार देखो, कितना बरा है। कितना भी वहां बरा हो, लेकिन मदुबन में आने से कितना बरा घर हमारा और कहां कहां बाबा है। वह पता पर जाता है। तो सभी को मदुबन में फाइदा क्या उठाना है। क्योंकि यहां कोई जम्यवारी नहीं है आपकी। अगर किसकी जम्यवारी है तो वह थोरो की है। लेकिन आप सब और जम्यवारी कोई नहीं है, एक ही जम्यवारी बाबा देता है, मुझे याद करो। लेकिन आप से मैंने पूछा कि बाबा को प्यार है बहुत लेकिन कहां बिठा है बाबा को दिल में तो आप आपकी दिल जो है वो सब दिलवाला मंदर हो गई दिलवाला मंदर में क्या है चित्र है और आपके पास दिल में चैतन में बाबा है कितने भागयवान हो भगवान को अपने दिल में बिठा दिया और भगवान भी बड़े खुशी से बैठ गया है भगवान भी बच्चों की मेमा करता है वा बच्चे वा तो ग्यान में बाबा के पास तो आ गए उसकी तो मुबारक है बाबा के बन गए अपने दिल में बाबा को बिठा दिया तो जब बाबा दिल में बैठा है तो क्या मैनत की ज़रूरत है याद करना नहीं पड़ता है याद सुते ही आता है क्योंकि दिल में बैठा है ना दिल आराम दिल में बैठा है इसलिए हमको पुर्शारत करने में कोई मैनत नहीं लगती लगती है किसको मैनत लगती है वो हाथ उठाओ कोई कोई उठा रहे है मैनत तब लगती है जब आप समझ दे कि बाबा हमारे साथ बैठा मदूवन में आना अर्थात बाबा के साथ सदा बाबा के सिमर्दी में रहना बाबा का घर है बाबा मेरे दिल में बैठा है कहां जाएंगा बाबा तो नहीं निकलता है मैं निकलता हूँ वो बाबा की बाबा की बाबा अलग है बाबा की बाबा तो दिल में बैठा है बाबा करन करावन हार जब इतना याद बाबा की रहती है तो पुर्शारत में कोई मेहनत नहीं करनी परती है कुछ भी पुर्शारत करते है बाबा बैठा है न दिल में कि कभी कभी निकल जाता है निकलता है बाबा हमारे दिल में बैठा है ये सदा जिसको याद रहता है वो आथ उटाओ वाँ हाथ तो बहुत उटे है अभी देखना बाबा भी देख रहा है आप भी देख रहे है और कमबाइन है बाबा दिल में बैठा है तो कमबाइन है न बाबा हमारी जो कमबाइन होता है उसको याद करना पड़ता है या याद भूलना मुश्किल है बस ये चेक करो कि बाबा दिल में बैठा है मैंने बिठाया है या आता जाता है कभी निकल जाता है कभी मैं बिठाता हूं बाबा अगर दिल में बैठा है तो आप अकेले थो रही हो बाबा आपके कमबाइन है फिर आप को मुश्किल क्या है हर बात में बाबा साथी है दिल में बैठा है तो सबसे नजदीग तो दिली है मैंनद की बात ही नहीं है अगर बानो कोई बत ऐसे होती है तो कहो बाबा मीठा बाबा प्यारा बाबा बाबा हादर करके देखो ये समर्थी रखो बाबा मेरे दिल में बैठा है इसलिए यहां देखो अबू में यादगार क्या है दिल वाला मंदर ये किसका याद है आपके दिल में बाबा है ना इसका यादगार ये दिल वाला मंदर और बाबा कहते है मैनत क्या करनी है कुछ भी मैनत नहीं कोई भी ऐसी मुश्कलाता वे आप स्रब करके देखो क्योंकि हम लोग उने छोटे पन से किया है मेरा बाबा कहा बाबा हाज़र है ऐसा अन्बाव है बाबा कहते है मैं हूँ ही किसे लिए मेरा काम ही क्या है मेरा काम है एक एक बच्चे के साथी बनना साथ है मानो साथी और कुछ भी हो जाए मानो आपको मुश्किल लगता है तो बाबा दिल में बैठा है न मदद लो ना इस तूल में भी देखो मेरे साथ जो रहते है अगर मेरे से कोई काम नहीं होता है तो साथी साथ देते है न ये तो बाबा है आये ही हमारे लिए है नाज है आपको हमारे लिए बाबा आये है है और मदूबन में आये है कभी भी अकेले यहां भी मदूबन में भी और अपने अस्थान में भी अकेले कभी नहीं हो क्योंका आपका साथी ऐसा है जो बाबा को हो बाबा हाज़र कोई रवाजी बाबा नहीं है उसका सुर्फ लाब लो क्या है दूसरे कामों में बिजी हो जाने के कारण बाबा के साथ का जो अन्बाव है न वो थोरा भूल जाता कौन मेरे दिल में बैठा है में आए तो खुशी है खुशी है जो सदा खुश रहते है वो हाथ उठाओ सदा खुश सदा खुश कुछ भी हो जाए लेकर खुशी नहीं जाए क्यों कि खुशी जैसी कहते है खुशी जैसी कोई और बड़ी चीज़ नहीं है खुशी है तो जीवन है और खुशी की कमाल पता है क्या है जो किसी चीज़ में नहीं है वो कमाल कौन सी है देखो कोई भी चीज़ आपके पास है आप किसको देते हो तो आपके पास वो कम होती है होगी न कम लेकिन खुशी ऐसी चीज़ है जो जितना देंगे उतनी बड़ेंगी कम नहीं होती इसलिए बाबा ने भी मॉर्लियों में, बीच-बीच में पूछा है खुशी कभी कभी तो नहीं रहती है जब बाबा दिल में बैठा है तो बाबा के साथ खुशी भी है, शक्तियां भी है, सब हो है ना या तो पूरा दिल में बिठाया नहीं है इसलिए होती तो आए हो मदुवन में भागय है आपका जो यहां तक पहुंचे हो अभी यहां से क्या वर्दान लेके जाएंगे बूलना क्या होता है बगवान को बाबा को वो बूल जाएंगे सदा मेरे दिल में साथी है एहसान बहुता है यहां कि अभी भी दिल में नहीं बैटा है उसकी खुशी नहीं है जो समझते है मदुवन में आके बाबा मेरा साथ है यह अनवव एक नैचरल होता है वो हाथ उटाओ बड़ा हाथ उटाओ नैचरल मेहनत नहीं करने परती हमको भी खुशी है कि आप सबी अपने घर में पहुँचगे इसलिए बहुत बहुत मुवारक है मुवारक है मुवारक यह मुवारक को हाजर जब भी कहो तब हाजर हो जाता है ना इसलिए वो सर्वयापी कह दिये लेकिन हम समझते हैं कि सर्वयापी नहीं है लेकिन बाबा का प्यार है इसलिए सहज हो जाता है ओम शैंती अभी यहां से जाएंगे तो यहां से लेके क्या जाएंगे जो बाबा का प्यार यहां सभी का देखा अपने दिल का भी देखा वो प्यार सदा दिल में रहे इसलिए बाबा ने अपने मोलियों में कहा है कि एक शब्द छोड़ के जाना कौन सा शब्द बाबा कहता है याद में रहते हो तो कोई कोई कहता है कभी कभी और कहते है प्यारे ते प्यारा बाबा है प्यारी चीज कभी बूलती है क्या तो यहां क्या करके जाएंगे अपने मन में ये दिरज संकलब करो संकलब नहीं दिरज संकलब करो कि सदा एक तो खुश रहेंगे खुश ही नहीं गमेंगे दूसरा सदा माया जीत बनेंगे क्योंकि यहां रह करके अगर आपने अन्बौ किया होंगा तो यहां खुशी गई किसी की यहां खुशी गई हाथ उटाओ खुशी गई खुशी रही रही जिसकी वहाथ उटाओ है रही हाथ रही मता है रही खुशी तो यहां अभ्यास हो गई है ना सदा खुशी रह सकती है ना तो अगर ऐसा ही अन्बौ करो बाबा हमारे साथ है यह समर्थी रहे बाबा बेटा है कंबाइंड है मैं अकेली नहीं हूँ कोई भी बात आवे बाबा बस हाथ बाबा इसी कोई बिजारो ने हाथ नाजर कह दी है लेकिन हमारे दिल में हासर है ऐसे नहीं है कि सबके दिल में है जो याद करते है उनके दिल में तो यहां यह करना खास कोई भी आपकी कमजोडी हो ना पुर्शारती तो सभी है तब तो आए है लेकिन कोई भी कमजोडी आपकी रह गई है वो कमजोडी यहां डेरेक्ट बाबा को देखे जाओ और अगर कोई ऐसा संसकार है जो बार बार आपको बाबा से अलग कर देता है जिसको कहते है बाबा माया आगई उस माया को वैसे तो बाबा कहते है मदूबन में आना माना बाबा से सर्वशक्तियों का वर्दान देखे जरा दब सर्वशक्तिया है आपके पास तो कोई भी संसकार अगर रह गया है तो यहां कहां न कहां भगीचे में विर्खे के नीचे खड़े होके यहां ही छोड़ के जाना छोड़ना तो आता है ना छोड़ना आता है हाथ उठाओ छोड़ना आता है फिर तो सब्सक्राइब अच्छे है वही आपने उठाया आपने माता होने उठाया आच्छा क्योंकि यहां मदुवन में आना कहां आए है मदुवन क्या है वो तो समझाई होगा अन्बव किया ही होगा यहां स्वै बाबा की बाते और कुछ भी नहीं जो भी क्लासिस चलते हैं कितने क्लासिस चलते हैं उसमें क्या बाते होती हैं बाबा की ना और आप आए भी किसलिए हो यहां कुछ न कुछ और अपने में भरने के लिए तो मेरे पास क्या भरा क्या निकला अगर नहीं निकाला हो कुछ भी कमजोरी तो निकाल के जाना और वहां सिंटर पर जाओ तो बाबा मेरे कमबाइन्ड है दिल में बैठा है बाबा कहो बाबा हाजर हो जाती है अगर दिल से कहते हो बाबा तो क्योंको बाबा कहते है मैं हूँ ही किसके लिए आया ही हूँ तुम बच्चों के लिए तो दिल से बाबा कहो बस बाबा हाजर मतलब से नहीं बाबा ही दुख देंगा ना बाबा ही करेंगा ना तो बाबा आप करो ना ऐसे नहीं अमंग हुलास अमंग हुजत से को मेरा बाबा है मैं अकेला नहीं हूँ अकेले होते ही क्यों हो वो कंबाइंड है तो कभी बाबा के बिना अकेले नहीं हो ना सबसे नजदीक तो दिल है ना दिल में बैटा है कितना नजदीक तो सबी क्या करेंगे कोई भी कमजोरी छोड़ी या साथ ले जाएंगे जिनोंने छोड़ी है कमजोरी वो हाथ उटा हो अच्छा हाथ उटाओ लेके नहीं जाना कमजोरी है हो जाएंगा नहीं होना ही है होना है तो अब ही होना है समय के अकिलास सुनाना कभी भी कुछ भी हो सकता है इसलिए हमें भी कुछी है हमारे इतने भाई और बहने अपने घर में पहुंचे हैं तो यहां से बिलकुल खाली जो भी कोई ऐसी बाते हो वो यहां छोड़ के जाना छोड़ना आता है छोड़ना आता है पीछे वाले छोड़ना आता है तो मैं समझती हूँ बाबा देख देख हम बच्चों को कितने खुश होंगे बाबा क्या कहेंगा वा बच्चे वा वियरत को खतम कोई भी वियरत फालतु संकल पाता है ना जिससे आप भी तंग होते होंगे तो जिससे तंग होते है ना वो यहां छोड़ के जाओ बाबा मेरे कमबाइंड है मैं अकेला नहीं हूँ अकेला कभी नहीं बनना अकेले में देखो माया चांस लेती है अगर बाबा साथ है तो माया तो कदम नहीं रख सकती तो सब क्या बनके जाएंगे बाबा के प्यारे प्यारे मीठे मीठे बच्चे बनके जाएंगे कम भी सब यहां छोड़के मीठे मीठे प्यारे प्यारे बनके जाएंगे है ना हिमत हिमत है मात है हिमत है वाह हिमत है बच्चे मदद बाप मदद बाप तो है यह यहां से क्या ले जाते हो खुशियों का खजाना भड़के ले जाना खुशी कभी कभी नहीं बाप को कहते है ना बाप पूछते है सदा खुश हो तो हाथ नहीं उठते मैं कहते कभी कभी होते तो बाप कहते कभी कभी चब्द यहां छोड़के जाओ सदा तो क्या ने जा रहे हो सदा बाबा साथ है सदा मैं निर्विगिन हूँ सदा बाबा के आगे आगे सेवादारी हूँ क्योंकि हरे को यग्य सेवा भी मिली हुई है अपने अपने अस्तान पर सबी अभी दो मिनिट अपने अंदर संकलब करो जो भी अभी भी कमजोरी कोई रह गई हो न वो इस हाल में छोड़ के जाओ हो सता है छोड़ने आता है छोड़ने आता है उसमें हाथ उठाओ छोड़ने में जिसको आता है अच्छा वहाँ छोड़ने में भी उशारो बहुत अच्छा तो जो भी जहां भी जाओ वहाँ से आए बाबा ये बच्छा तो उर रहा है चल नहीं रहा है उर रहा है आपको क्या मुबारक दे बाबा ही देख करके आपको बहुत खुश हो रहा है बच्छे वाँ बच्छे वाँ देखो यहां बले फोटू आपका नहीं निकला हो लेकिन यहां बाबा के आटोमेटिक कैमेरिया है उसमें तो आपका फोटू निकल गया है तो फोटू की लाज रखना बाबा देखे वाँ वाँ मेरे बच्छे वाँ मेरे बच्छे अच्छा छोड़ने आता है ना कि जो भी कुछ कमी होगी वो साथ नहीं ले जाना इस्टेशन तक भी नहीं ले जाना यहां ही छोड़के जाना बाबा कहते है मुझे और कुछ नहीं दो अपनी कमी जो है वो यहां छोड़के जाओ और कुछ नहीं कुछ तो सभी ने छोड़ी कमी कि साथ ले जा रहे हो छोड़ा हाथ उटाओ छोड़ा साथ तो नहीं ले जा रहे हो अगर कमी आवे तो आप क्या करेंगे कहेंगे अभी मैं छोड़के आया बाबा को के आश्रम में देखे आया क्योंको बाबा कहता है जो मेरा बच्चा बना है न वो मेरे साथ ही चले बाबा के साथ ब्रमा बाबा से भी प्यार है न तो ब्रमा बाबा कहां जाएगा अपने राज में जाएगा न तो आप सब कहा जाएंगे ब्रमा बाबा के साथ अपने राज में चलेंगे न और कहा तो रही ये तो विनाश हो जाएंगा कहा जाएंगे बाबा के साथ चलेंगे न जैसे ब्रमा बाबा सुख्यम वतन में बैटा है अपने राज में जाएंगा हम भी अपने राज में जाएंगे अच्छा तो सभी ने छोड़ा छोड़ा को थोड़ा थोड़ा लेके जाएंगे दो शब्द छोड़ के जाओ एक कभी कभी रहता तो ठीक हूँ लेकिन कह देते हैं तो हमको मामा कहती थी सिंधी बाशा में लेकिन माना किन को किचरा कहते हैं तो मामा कहती थी लेकिन माना किचरा लेके जा रही है छोटे छोटे आये न हम भी तो छोटे पन में ममा ये पाठ पराती थी तो एक तो कभी कभी शब्द बोलेंगे कभी कभी हो जाता है, कभी कभी आ जाता है ऐसे बोलेंगे कभी-कभी शब्द छोड़ेंगे न, सदा, वा, अच्छा, सभी से, नमस्ते हुआ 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 है हुआ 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 है braris झाल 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 झाल